नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. फिजिकल टीचर, बिहार के विद्यालयों में फिजिकल टीचर का मामला जो है काफ़ी बीच में तूल पकड़े हुए था और इसके बाद जो है इनकी नियुक्ति को लेकर कैबिनेट ने भी अपनी मंजूरी दे दी है। अब प्रश्न उठने लगा था कि आखिर भर्ती होगी तो कब, नियोजन प्रक्रिया शुरू होगी तो कब। तो इसके बारे में आज दैनिक भास्कर पेपर में काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। उसमें कहा गया है कि 100 से अधिक छात्र वाले मध्य विद्यालयों में तिरासी सौ छियासी फिजिकल टीचरों की जन की भर्ती जनवरी से, पंचायत चुनाव के बाद होगी बहाली की प्रक्रिया। आपको बता दें कि 100 से अधिक छात्र वाले मध्य विद्यालयों में 8386 शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक मीन्स फिजिकल टीचर बहाली के लिए जनवरी में आवेदन लेने की प्रक्रिया शुरू होने की संभावना है। दिसंबर में पंचायत चुनाव पूरा होने के बाद फिजिकल टीचर की बहाली के शिक्षा विभाग की प्रक्रिया शुरू कर देगा। पिछले माह ही कैबिनेट ने 8386 शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक की स्वीकृति कैबिनेट से दे दी थी। शिक्षा विभाग ने पिछले दिनों इसके लिए इक्यासी करोड़ सालाना व्यय के संबंध में महालेखाकार को पत्र भी भेज दिया है। इसी बीच विभाग की ओर से रोस्टर क्लियरेंस कराने की कार्रवाई होगी। फिजिकल टीचर को प्रति माह आठ हजार रुपये नियत मानदेय मिलेंगे, दो सौ रुपये प्रति वर्ष वार्षिक वेतन वृद्धि का लाभ मिलेगा। शिक्षा मंत्री vijay kumar choudhary ने बताया कि शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक के पद कैबिनेट से स्वीकृति स्वीकृत हो चुके हैं। अब रोस्टर क्लियरेंस की कार्रवाई की जाएगी। इसके बाद संबंधित नियोजन इकाइयों से प्रक्रिया पूरी कराई जाएगी। तो आपको बता दें कि फिजिकल टीचर ही नहीं बल्कि सवा लाख बिहार में जो टीचर हैं उनका नियोजन का प्रक्रिया जो है वो पंचायत चुनाव के कारण प्रभावित हुआ और राज्य निर्वाचन आयोग ने साफ कह दिया कि आप अगर पंचायत चुनाव के समय में नियोजन करते हैं तो ये आचार संहिता का उल्लंघन होगा, क्योंकि जिसमें जो है वो जिला परिषद के सदस्य जो हैं वो फिर से मुखिया, ये सारे लोग जो हैं वो नियोजन प्रक्रिया में भाग लेते हैं और इस सरकारी प्रक्रिया का वो अपने चुनाव में फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये एक तरह से आचार संहिता का उल्लंघन है, जिसके बाद से पूरे तरह के जो शिक्षक की बहाली चल रही थी, जो नियोजन का प्रक्रिया चल रहा था, उस पर रोक लगा दिया गया। और यही कारण है कि कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद भी 8386 जो फिजिकल टीचर हैं उनके नियोजन की प्रक्रिया दिसंबर के लास्ट तक शुरू हो पाएगी। जनवरी में उसके लिए फॉर्म लिए जाएंगे और आठ हज़ार रुपये महीने दिए जाएंगे और साल में दो सौ रुपये जो है वो वेतन वृद्धि की बातें कही गई हैं। तो अब देखने वाली बात है कि आ, मुझे तो पूरा विश्वास है कि नियोजन होगा और छः महीने बाद ये फिजिकल टीचर भी सड़कों पर आएंगे अपने मूल वेतन के लिए, वेतनमान के लिए, क्योंकि आठ हज़ार रुपये जो महीना जो है वो किसी भी तरीके से तर्कसंगत नहीं है।
शिक्षक जिनको लगभग पच्चीस तीस हज़ार महीना मिल रहा है, वो भी सड़कों पे हैं, वो भी नाराज़ हैं, वो भी अभी खुश नहीं है, वो भी नाराज़ हैं। उनका भी कहना है कि हमको वेतनमान दिया जाए, क्योंकि सरकार हमें एक सरकारी कर्मचारी की तरह सारे कार्यों का निर्वहन करवाती है और जब मामला कोर्ट में जाता है तो सरकारी कर्मचारी नहीं माना जाता है। तो वो भी नाराज़ हैं, उनकी भी नाराज़गी है। सरकार ने वादा किया है लेकिन अभी तक वादा पूरा किया नहीं गया है। तो ऐसे में ये फिजिकल टीचर जो हैं, जो मुझे दिखाई दे रहा है, जो मैं इतने सालों से देखता हूँ नियोजन प्रक्रिया, अभी तो ये बहाल होंगे, प्रक्रिया में भाग लेंगे, लेकिन छः महीने साल भर बाद ये भी सड़कों पर आएंगे, क्योंकि आठ हज़ार रुपये में किसी का गुजारा नहीं होने वाला है और साल में आप दो सौ रुपये मात्र वृद्धि करेंगे, ये अपने आप में काफ़ी हैरत वाली बात है। तो खैर, इन सब के बीच में आपको बता दें कि जनवरी से आठ हज़ार तीन सौ छियासी जो शिक्षक हैं उनके भर्ती का प्रक्रिया जो है वो शुरू हो जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।